आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज कदम की बात करेंगे। भगवान श्री कृष्ण के प्रिय वृक्ष की कदम्ब, Anthocephalus cadamba rubiaceae का ये मेंबर है और सुंदर इसके फ्रूट्स आप देख पा रहे होंगे। वंडरफुल प्लांट है और हाईली medicinal भी है। सॉइल reclamation के लिए भी इसका प्लांटेशन किया जाता है। मित्रों, चाहे सॉइल की किसी भी प्रकार की समस्या हो, चाहे एसिडिक सॉइल हो, अल्कलाइन सॉइल हो, सोडिक सॉइल हो, हर प्रकार के सॉइल के reclamation के लिए, रेमिडिएशन के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। इसका प्लांटेशन हर प्रकार के सॉइल की समस्या को दूर करते हुए सॉइल फर्टिलिटी को भी बढ़ाता है। अब इसके औषधीय गुणों की अगर चर्चा करें साथियों, जो इसकी छाल आप देख रहे हैं, इसकी stem की छाल, इसके तने की जो छाल है, उसका आप महीन चूर्ण बना लीजिए और उतनी ही मात्रा में जीरे का पाउडर मिला लीजिए और धीमी आंच पर पकाइए, डिकॉक्शन बना लीजिए। स्वाद के अनुसार उसमें मिश्री मिला लीजिए। चार चार घंटे के अंतराल के बाद, चार चार घंटे के अंतराल के बाद अगर आप रोगी को देंगे तो आप पाएंगे कि रोगी का बुखार उतर जाता है और बार-बार होने वाली जो उल्टी होती है, वॉमिटिंग होती है, वो भी ठीक हो जाती है। साथियों, यह रक्त पित्त का शमन करता है, शीत वीर्य इसकी प्रकृति है और शरीर के टॉक्सिन्स को रिमूव करने का भी ये कार्य करता है। मित्रों, बुखार कई प्रकार का होता है, चाहे वो डेंगू फीवर हो, मलेरियल फीवर हो, या फिर चिकनगुनिया फीवर हो, या फिर जापानीज़ एनसेफेलाइटिस के कारण अगर बुखार हुआ है, उन सब के निराकरण के लिए आपको इसकी छाल का डिकॉक्शन बनाकर सेवन करना चाहिए और स्वाद के अनुसार उसमें शहद मिला लेना चाहिए। बहुत अच्छा कार्य करता है। छः छः घंटे के अंतराल के बाद आपको इसका डिकॉक्शन देना चाहिए। पाँच ग्राम छाल का डिकॉक्शन आप 300 मिलीलीटर जल के अंदर तैयार कर सकते हैं। धीमी आंच पर डिकॉक्शन को बनाना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। साथ ही इसका जो फ्रूट आप देख रहे हैं, इसके फ्रूट का आप डिकॉक्शन बना लीजिए और उससे स्नान कर लीजिए, तो आप पाएंगे कि विभिन्न प्रकार के जो स्किन disoders हैं वो दूर हो जाते हैं, क्योंकि इसके फ्लावर से जो निकलने वाला जो ऑयल है वो anti fungal, anti bacterial, anti microbial activity उसके अंदर होती है और स्किन के ऊपर जो रैशेज़ हो जाते हैं, इरप्शंस हो जाते हैं, कोई फंगल एक्टिविटी अगर होती है, उन सबको सही करते हुए स्किन की खुजली को, खाज को दूर करता है और बहुत अच्छी हेल्दी स्किन हमको देता है। तो आप इसके इन फ्रूट्स का, इसके फ्लावर्स का आप डिकॉक्शन बनाइए और उससे स्नान कर लीजिए। बहुत अच्छा कार्य करते हुए आपके विभिन्न प्रकार के स्किन disoders को दूर करता है, स्किन को नरिश करने का भी ये कार्य करता है। मित्रों, आप इसके फ्रूट्स का, इसके फ्लावर्स का, इसके पत्र का, इसकी बार्क का सभी औषधीय गुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। इसकी जो बार्क का डिकॉक्शन है वो इम्यूनागोग एक्टिविटी भी रखता है। ये हॉर्मोन्स को रेगुलेट करने का कार्य करता है और हार्मोन के रेगुलेट करने के कारण आप मेनोरेजिया की समस्या के निराकरण के लिए इसको उपयोग में ला सकते हैं। मेनोरेजिया की जो समस्या होती है, इस समस्या में बहुत ज़्यादा मेंसेस का आना ये प्रॉब्लम होती है और हार्मोन्स को रेगुलेट करते हुए ये उस समस्या को ठीक करता है और हमारे यूरिनोजेनाइटल सिस्टम को मजबूती देने का कार्य करता है। इसी का डिकॉक्शन अगर कैलिकुलाई की समस्या हो, स्टोन की समस्या हो, उसको भी दूर करता है। वंडरफुल ये प्लांट है। कई बार अबॉर्शन की समस्या हो जाती है, गर्भपात हो जाता है, तीन से चार महीने की प्रेगनेंसी के समय अबॉर्शन हो जाता है, तो ऐसी अवस्था में हॉर्मोन्स को रेगुलेट करते हुए बार-बार होने वाले अबॉर्शन से बचने के लिए एज ए एंटी अबॉर्टिफेशेंट आप इसकी क्वाथ, बार्क का क्वाथ बनाकर सेवन भी कर सकते हैं। ये एंटी अबॉर्टिफेशेंट होता है। किडनी के स्टिमुलेशन करते हुए और किडनी प्रॉब्लम को दूर करते हुए यह एंटी डायूरेटिक भी होता है। कई बार मिनरल डिसबैलेंस के कारण डायूरेटिक प्रॉपर्टी बढ़ जाती है, बार-बार पेशाब आने की समस्या जो हो जाती है उसको भी ये प्लांट ठीक करता है। इस प्लांट की एंटी डायूरेटिक एक्टिविटी भी होती है। इन्हीं सब बातों को आप ध्यान में रखिए और इस प्लांट को औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाइए। मित्रों, ये उसके कदम के पके हुए फल हैं और इन पके हुए फल का आप औषधीय गुणों के लिए उपयोग करते हैं। इसी का आप डिकॉक्शन बनाकर स्नान कर सकते हैं। इसी पके हुए फल से आप एसेंशियल ऑयल एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। उस एसेंशियल ऑयल की anti fungal, anti bacterial, antiviral, anti protozoal, anti filarial activity होती है। और ये जो प्लांट है उसको आप सॉइल reclamation के लिए, health कंजर्वेशन के लिए उपयोग कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करते रहें ताकि आपको नए-नए प्लांट की जानकारी नित्य प्रति मिलती रहे। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।